हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का किसान भाइयों आपके अपने YouTube चैनल पर। तो इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, केंद्र सरकार के द्वारा लिया गया है बड़ा फैसला। इस फैसले से गेहूं किसानों को लगा है बेहद बुरा झटका। गेहूं किसानों के लिए बड़ी बेहद बुरी खबर आ रही है, जानेंगे इस वीडियो में। तो अगर आप रोज़ गेहूं के ताज़ा भाव, तेज़ी मंदी रिपोर्ट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो भी आप इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। शुरू करते हैं वीडियो को। तो बता दें कि टूट रहे हैं गेहूं के दाम, व्यापारियों ने नहीं की है खरीदी। तो गेहूं के निर्यात पर लगी रोक के बाद सकल अनाज दलहन तिलहन महासंघ के आह्वान पर मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा अनाज व्यापारी संघ ने भी कृषि उपज मंडी कुसमेली में नीलामी का बहिष्कार किया है। उन्होंने दो दिवसीय हड़ताल की घोषणा करते हुए किसी भी उपज को नहीं खरीदने का निर्णय लिया है। पहले दिन मंडी में आधा सैकड़ा से अधिक किसान पहुंचे, लेकिन एक बोरी उपज की भी नीलामी नहीं हो पाई। मंडी अधिकारियों ने बताया कि मंडी में जिन किसानों को हड़ताल की जानकारी नहीं थी वे ही मंडी पहुंचे हैं। जानकारी के अनुसार करीब पाँच हज़ार क्विंटल से अधिक उपज की आवक हुई, जिससे किसी व्यापारी ने भी नहीं खरीदा। बता दें कि बुधवार को भी मंडी में खरीदी नहीं की जा सकी और इसके बाद खरीदी होगी कि नहीं, इस संबंध में फिलहाल व्यापारी संघ ने कुछ स्पष्ट नहीं किया है। बता दें कि गेहूं के दाम में दो सौ रुपये प्रति क्विंटल टूट गए हैं। जिन गेहूं के अधिकतम भाव तेईस सौ रुपये प्रति क्विंटल तक चल रहे थे, निर्यात पर रोक के बाद लगातार भावों में गिरावट दर्ज हुई। हालांकि कुसमेली मंडी में विगत शनिवार से कोई नीलामी नहीं हुई है। इसके बावजूद गेहूं के वर्तमान भाव इक्कीस सौ रुपये प्रति क्विंटल तक अधिकतम बताए जा रहे हैं। व्यापारियों के द्वारा लिया गया गेहूं बंदरगाह में ही फंसा हुआ है, जिसके चलते खासा नुकसान होने की आशंका है। तो बड़ी खबर निकल कर आ रही है इस वक्त की गेहूं किसानों के लिए। इस वीडियो में इतनी जानकारी, धन्यवाद।